ओम शान्ति तेहरा नेविंबर दो हजार इक्यस बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे मैं तुम बच्चों के लिए हथेली पर बहिष्ट लाया हूँ तुम मुझे याद करो तो स्वर्ग की बाद्शाही मिल जाएगी प्रश्ण बेहद की खुशी किन बच्चों को निरंतर रह सकती है उत्तर पहला जिन्होंने बेहद का सन्यास किया है और संग तोड एक संग जोड़ा है वही निरंतर खुशी में रह सकते है दूसरा जो फॉलो फादर करते हैं जिन्हें सर्विस का शौक है उनकी खुशी कभी गायब हो नहीं सकती गीत छोड़ भी दे आकाश सिंगासन ओम शान्ती मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने गीत सुना यह किसने कहा बाप ने बच्चों को कहा कि गीत सुना जब अती दुख होता है तब बुलाते हैं बच्ची जानते हैं कि बाप ही सुख धाम वा पावन दुनिया रचते हैं अत्वा भगवान भगवती का राज्य स्थापन करते हैं भगवान और भगवती जैसे सुर्ग के मालिक ठैरे तुम देखते हो लक्ष्मी नारायन कितने धनवान थे कितनी बड़ी राज्धानी थी उनकी राज्धानी में कभी कोई उपद्रव होता नहीं बाप बच्चों को वर्सा ही ऐसा देते हैं तो कितनी खुशी में रहना चाहिए परन्तु नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार तो हैं ही कोई कोई तो पूरा ज्यान ना उठाने की कारण ना वहां की खुशी में रहते हैं और ना यहां की खुशी में रहते हैं उनको कहते हैं दोनों जहां से गई क्योंकि बाप से वर्सा लेते लेते गिर पड़ते हैं दुनिया में यह किसको मालूम नहीं कि भगवान आकर स्वर्ग स्थापन कर रहे हैं, क्योंकि वह आते ही हैं गुप्त रूप में। कहते हैं जरूर भगवान इस समय होना चाहिए क्योंकि सब घोर अंधियारे में हैं। रात को बारा बजते हैं तो उनको घोर अंधियारा कहा जाता है। रात में घोर अंधियारा, दिन में घोर प्रकाश होता है। बच्चे जानते हैं अब भक्ती मार्ग की रात पूरी होती है, जिसमें दुख ही दुख है। मनुष्य समझते हैं, भक्ती के बाद भगवान मिलता है, तुम जानते हो, बाप ही आकर हम सब की सदगती करते हैं। तुम बच्चों में भी नंबर वार तो जरूर हैं, कोई का तो खुशी का पारा चड़ा हुआ रहता है, मेहनत भी खुशी से करते हैं, सर्विस का शौक रहता है कि कोई को जाकर समझाएं। इसलिए बाबा, पृदर्शनी, मेले का भी प्रबंध रचते रहते हैं, कि औरों को समझाने से खुशी का पारा चड़ जाए। यहां जिसके पास धन हैं, वह समझते हैं, हम स्वर्ग में बैठे हैं, उन्हों के लिए ग्यान उठाना मुश्किल है। इसलिए गाया हुआ है, कोटों में कोई ही इतना समझदार बन, बाब के वरसे के अधिकारी बनते हैं। फॉलो फादर गाया हुआ है, तो बाब की श्रीमत पर चलना पड़ी। जो अच्छी तरहां से श्रीमत पर चलते हैं, उनको फॉलो फादर करना चाहिए। जैसे यह ब्रह्मा बच्चा अच्छी तरहां चल रहा है। लौकिक बच्चे राय पर नहीं चले, तो कहा तुम अपनी रहा लेलो। रावन की मत पर चलने वाले और राम की मत पर चलने वाले इकठा नहीं रह सकते। तुम बच्चे समशते हो कि भारत में ही आदी सनातन देवी देवता धरम था। वह 84 जनम ले पतित बने हैं, तब पुकारते हैं हे पतित पावन आओ। अभी तुम बच्चे समशते हो कि बाकी थोड़े रोज हैं देवी राजधानी स्थापन करने में टाइम तो लगता है। यह है गुप्त, इसमें लडाई की बात नहीं। ऐसे नहीं चड़ाई करके राज्य लेते हैं। नहीं, यह तो बाप आकर राजाओं का राजा बनाते हैं, जिस बाप को याद करते दुख हरता सुख करता आओ। सन्यासी गुरु थोड़े ही दुख हरता हो सकते हैं। उन्हों का सन्यास है हद का, तुम्हारा है बेहद का। इसमें बेहद की खुशी रहती है। इन लक्षमी नारायन भगवती भगवान को भी बेहद की खुशी है ना पतित मनुश्यों को तो जो आता सो बोलते हैं तुम तो एक एक अक्षर अर्थ सहित बोलते हो नई दुनिया में है ही एक धरम उनकी कोई से भी भेट नहीं की जाती है पुरानी दुनिया में भेट की जाती है नई दुनिया में यह पता नहीं रहता कि पुरानी दुनिया में क्या होगा वहां सब कुछ भूल जाता है यहां तुमको सब कुछ बतलाया जाता है कि नई दुनिया कब स्थापन होगी पुरानी दुनिया कब विनाश होगी, तुमको सब नौलिज है, अब तुमको बाप मिला है स्वर्ग की स्थापना करने वाला, तो उनसे अच्छी तरहां से वर्सा लेना चाहिए, वर्सा मिलना भी उन्हों को है, जिन्होंने कल्प पहले अच्छी तरहां पुर्शार्थ किय उनमें भी नंबरवार हैं, यह है कांटों की दुनिया, पहले नंबर का कांटा तो सब में है ही, पुरानी दुनिया छीची, नई दुनिया अच्छी होती है, स्वर्ग किसको कहां जाता है, यह भी किसको पता नहीं है, ऐसे ही कह देते हैं कि फलाना स्वर्ग वासी हुआ, स्वर्ग है कहां जो स्वर्ग वासी हुआ, तुम जानते हो स्वर्ग भी इस भारत में था, नर्क भी भारत में है, तो यह अक्षर वो लोग पकड़ कर कह देते हैं, स्वर्ग नर्क यहां ही है जिनको बहुत धन है वह स्वर्ग में है परन्तु ऐसे नहीं है भारत नया था तो सत्युग था जिसको स्वर्ग कहा जाता है अभी पतित दुनिया नर्क है दुनिया तो एक ही है नई दुनिया में लक्षमी नारहिन का राज्य था पुरानी दुनिया में रावन का राज्य है भगवानु वाच मैं तुमको चोरासी जन्मों का राज बताता हूं इस राज योग से तुमको राजाओं का राजा स्वर्ग का मालिक बनाता हूं तो नर्क का जरूर विनाश होना ही चाहिए शाश्त्रों में कृष्ण का नाम डाल लडाई आदी दिखा दी है पांडवों की कोई सेना तो है नहीं आजकल कन्याओं माताओं की पल्टन बनाए उन्हों को बंदूक आदी चलाना सिखाते हैं यहां तुम्हारे हाथ में बंदूक आदी कुछ नहीं है उनको क्या मालूम तो शिव शक्ती सेना कौन है शिव बाबा तो कभी हिंसा करा नहीं सकते लडाई की कोई बात ही नहीं तुम जानते हो कि शिव बाबा की रूहानी सेना है शिव बाबा हमको डबल अहिंसक बनाते हैं उनको कहा जाता है हंड्रेड परसेंट नौन वाइलेंस यहां है हंड्रेड परसेंट वाइलेंस हिंसा एक ही बॉम से कितनों का विनाश कर देते हैं बेहद के नौन वाइलेंस और वाइलेंस में कितना फर्क है तुम अभी इस समय बेहद की साइलेंस में हो उस तरफ जितना लडाई की तैयारियां होती जाती हैं उतना आवाज बढ़ता जाता है कितना हंगामा होता है विनाश में इस थापना में तो कितनी साइलेंस में बैठे हो हिंसा की कोई बात ही नहीं तुम्हारी अब प्रैक्टिकल लाइफ है बाप से योगबल द्वारा वर्सा पा रही हो बाप अल्फ को याद करने से स्वर्ग की बादशाही मिलती है कितना सहज है बाप कितना मोस्ट बिलविड है कितना दूर देश से आते हैं जैसे विलायत से किसका बाप आता है तो बच्चे बहुत खुश होते हैं बाबा हमारे लिए विलायत से अच्छी अच्छी सौगात लाएंगे यह बेहद का बाप तो एक ही बार आता है कौन सी सौगात ले आते हैं? कहते हैं मैं तुम्हारे लिए हतेली पर बहिश्ट ले आया हूं जैसे कहते हैं हनुमान संजीवनी बूटी का पहाड ले आया अब पहाड तो कोई उठा नहीं सकता है वैसे ही बाप कहते हैं मैं हतेली पर बहिश्ट ले आया हूं अब बहिश्ट कोई हतेली पर थोड़े ही उठता है यह तो समझ की बात है बच्चे तो जानते हैं बाबा हमारे लिए नंबर वन सौगात लाई है बाप कहते हैं मैं आया हूं तुमको पावन दुनिया का मालिक बनाने तो पावन बनना पड़े यह राजयोग है ना भारत का प्राचीन राजयोग गीता के भगवान ने ही सिखलाया था और राजाई दे थी अब फिर से राजयोग सिखला रहे हैं तुम कहते हो कि हम स्वर्ग की स्थापना करने वाले बाप के बच्चे हैं बाप नई दुनिया स्थापन करते हैं तो जरूर किसी को तो बाच्चा ही मिली होगी ना ऐसे भी नहीं सिर्फ स्वर्ग में रहने वालों को ही बाप ने दिया होगा और सबको भी तो बाप देते हैं ना बाकी सबको ड्रामा अनुसार मुक्ती का पार्ट मिला हुआ है सब मुक्तो जाते हैं एक ही बाप सर्व का सदगती दाता है दूसरा ना कोई तुम्हारी पास प्रदर्शनी में जो नामी ग्रामी आते हैं जो मानते हैं कि बरोबर गीता का भगवान शिरी कृष्ण नहीं है शिव है तो उनसे लिखवा लेना है बड़े आदमियों की ही बात को सुनेंगे गरीब की तो कोई सुनते नहीं इसलिए प्रदर्शनी में कोशिश कर यह लिखवा लो गीता का भगवान एक ही है वह सबका बाप है आज से पांच हजार वर्ष पहले भारत स्वर्ग था लक्षमी नारायन का राज्य था अभी तो सारे विश्व पर रावन का राज्य है यही सबका दुश्मन है जिसको वर्ष वर्ष जलाते हैं फिर भी मरता नहीं है अभी भारत का बड़ा दुश्मन यह रावन है यह बात सिर्फ तुम जानते हो अब राम परम पिता परमात्मा रावन पर जीत पहनाते हैं कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप नाश होंगे तुम लायक बन जाएंगे तो फिर नई दुनिया चाहिए जरूर पुरानी दुनिया का विनाश भी हुआ था सो होगा महाभारत लड़ाई लगी ही तब है जब रावन राज्य विनाश हो राम राज्य स्थापन होता है रावन राज्य में ही हाहा कार शुरू होता है हाहा कार की बाद जेजे कार होती है दुनिया बदलती है जैसे पुराना घर तोड नया बनाया जाता है फिर तोडा जाता है यह भी स्थापना हो रही है बॉम्स आदी बनाते ही रहते हैं, तैयारियां हो रही हैं, अभी दशेहरा आया, तो रावन की एफिजी भी निकाली, तुम्हारी है बेहद की बात तुम्हारी बुद्धी में आता है, यह क्या करते हैं, तुम जब समझाएंगे, तब समझेंगे हम यह क्या करते हैं, हसी भी आएगी, किसको भी समझा सकते हो, इतना बड़ा रावन तो होता ही नहीं, अब बाप कहते हैं, तुम राम राज्य लो पांच विकारों का दान दो ग्रहन छूट जाए बाप आकर समझाते हैं यह पांच विकारों का ग्रहन सारी दुनिया पर लगा हुआ है बिलकुल ही काले हो जाते हैं तुम बच्चों को तो अथा खुशी होनी चाहिए बाकी थोड़े रोज हैं तुम अभी Creator, Director, मुख्य, Actors ड्रामा के आदी मध्य अंत को जानते हो और कोई नहीं जानते तुम्हारी अब स्वच्च बुद्धी बनी हैं तुम बाप के बने हो तो जरूर स्वर्ग में भीज देंगे Knowledge is source of income कहा जाता है यह है रूहानी नौलेज जो बाप ही देते हैं मनुष्य मनुष्य को दे नहीं सकते दुनिया में सब मनुष्य मनुष्यों को Knowledge देते हैं तुमको तो बाप सुप्रीम सोल आकर ज्यान देते हैं बाकी सब हैं भक्ती मार्ग की दंत कथा सुनाने वाले सत्य नारैन की कथा रामायन की कथा जो पांस्ट हो गया है वह कुछ न कुछ बनाते रहते हैं यह तो है पढ़ाई पढ़ाई में History Geography सुनाई जाती है यह है वर्ल्ड की History Geography Huge तुम समझाते हो बाबा ने पांच अजार वर्ष पहले भी कहा था वह गीता पढ़ने वाले थोड़े ही कुछ समझते हैं यादव, कौरव, पांडव किसको कहा जाता है तुम प्रैक्टिकल में देखते हो यूरोप वासी यादवों ने मूसल निकाले विनाश हुआ विनाश के बाद क्या हुआ वह कुछ नहीं दिखाते हैं वह समझते हैं प्रलै हो गई वह कहते हैं तुम शाष्टरों को मानते हो बोलो हाँ हम शाष्टरों को जानते हैं मानते हैं यह सब भक्ती मार्ग के हैं ज्यान तो एक बाप ही सुनाते हैं जो ज्यान का सागर है अब भक्ती खतम हो, ज्ञान जिन्दाबाद हो रहा है, पुरानी दुनिया का विनाश सामने खड़ा है, nothing new, हमारी प्रीत है बाप से, हम और संग तोड एक संग जोडते हैं, बाप कहते हैं, अपने को आत्मा समझ मेरे साथ योग लगाओ, इसको ही भारत का प्राचीन योग कहा जाता है, जो बाप ही सिखलाते हैं, कृष्ण की आत्मा भी इस समय अंतिम जनम में हैं, इनको कहते हैं, तुम अपने जनमों को नहीं जानते हो, यह तुम्हारा बहुत जन के अंत का जनम हैं, इसलिए मैंने इसमें प्रवेश किया है, मैं इसमें बैठकर तुम बच्चों को भ्रम्मा मुख वन्शावली बनाए, राज्य भाग्य देता हूं, बाप के सिवाए और कोई बता न सके, यह तो बाप खुद इस मुख द्वारा सुना रही हैं, यह जानते थे, तुम भी कुछ नहीं जानते थे, भारत वासियों को ही समझाना पड़ी, चोरासी जनमों का चकर कैसे फिरता है, यह वही लडाई खड़ी है, जिससे स्वर्ग के गेट खुले थे, जबकि बाप ने आकर राज्योग सिखलाए, मनुष्यों को देवता बनाया थ अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लधे बच्चों प्रती, मात, पिता, बाप, दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्य सार पहला, जो अच्छी रीती श्रीमत पर चलते हैं, उन्हें फॉलो करना हैं बेहद की खुशी में रहने के लिए, आप समान बनाने की सेवा करनी हैं दूसरा, प्रीत बुद्धी बन और संग तोड एक बाप से जोड़ना हैं डबल अहिंसक बन साइलेंस में बैठ अपनी राजाई स्थापन करनी हैं वर्दान, मर जीवे जनम की स्मृती द्वारा, करम बंधन को संबंध में परिवर्तन करने वाले परोप कारी भव लोकिक करम बंधन का संबंध अब मर जीवे जनम की कारण शिरीमत के आधार पर सेवा के संबंध का आधार है करम बंधन नहीं, सेवा का संबंध है सेवा के संबंध में वेराइटी प्रकार की आत्माओं का ज्यान धारन कर चलेंगे तो बंधन में तंग नहीं होंगे लेकिन अती पाप आत्मा अपकारी आत्मा से भी नफरत वा घ्रणा के बजाए रहम दिल बन तरस की भावना रखते हुए सेवा का संबंध समझ कर सेवा करेंगे तो नामी ग्रामी विश्व कल्यानी वा परोपकारी गाए जाएंगे स्लोगन समय वपरिस्थिती प्रमान वेराग्य आया तो यह भी अलपकाल का वेराग्य है सदाकाल के वेरागी बनो ओम शांती कि अधाल नाई कर दो दो कि अधाएंगे कि अधाएंगे कि अधाएंगे झाल झाल